इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Betacap TR 60 capsule helps decrease anxiety and relieve tremors. इसका इस्तेमाल माइग्रेन, दिल से संबंधित सीने में दर्द यानी कि एंजाइना और लिवर में हाई ब्लड प्रेशर यानी कि पोर्टल हाइपरटेंशन के कारण पेट में ब्लीडिंग को रोकने के लिए भी किया जाता है। Betacap TR 60 capsule may also be used to treat high blood pressure and some types of abnormal heartbeat यानी कि अरिथमिया। Dose इन बातों पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और दवा के प्रति आपका रिस्पॉन्स कैसा है। आपको इसे हमेशा डॉक्टर द्वारा लिखे गए अनुसार लेना चाहिए। इसे खाली पेट और हर दिन लगभग एक ही समय पर लेना चाहिए। अगर आपको बेहतर महसूस होने लगा है तब भी इसका सेवन जारी रखें, क्योंकि इससे आपको अभी भी फ़ायदा हो रहा है। अगर आप इसे लेना अचानक बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। The most common side effects are tiredness, weakness, cold fingers and toes, यानी कि Raynaud phenomenon, irregular or slow heartbeat, numbness in your fingers and breathlessness. आप मिचली आना, उल्टी और डायरिया यानी कि दस्त का भी अनुभव कर सकते हैं। अगर आप साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं या उनमें कोई सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। अधिकांश साइड इफ़ेक्ट कम अवधि वाले होते हैं और आपके शरीर को दवा की आदत पड़ने पर इनमें सुधार हो जाता है। अगर आपको हार्ट फेल सहित अस्थमा, बहुत धीमी या असमान दिल की धड़कने या गंभीर हृदय स्थिति हो तो आपको इस दवा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर आपको किडनी या लिवर संबंधी समस्याएं या क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी रोग यानी कि सीओपीडी है तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। लाइफस्टाइल के संदर्भ में शराब इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित कर सकती है और इससे बचना चाहिए। अगर इस दवा से आपको चक्कर आते हैं तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो डॉक्टर से पूछें कि यह दवा लेना सुरक्षित है या नहीं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।